अरी मथिया वासी योसफ यहुदियों के भै के कारण मसी येशु का गुप्त शिश्य था। उसने पिला तौस से मसी येशु का शव ले जाने की अनुमती चाहिए। पिला तौस ने स्विकृती दे दी और वो आकर मसी येशु का शव ले गया। तब निको देमास भी जो पहले मसी येशु से भेंट करने रात के समय आये थे। लगभग 33 किलो गंधरस और अगरू का मिश्रण लेकर आये। इन लोगों ने मसी येशु का शव लिया और यहूदियों की अंतिम संसकार की रीती के अनुसार उस पर ये मिश्रण लगा कर कपड़े की पट्टियों में लपेट दिया। मसी येशु को कुरूसित किये जाने के स्थान के पास एक उपवन था जिसमें एक नई कबर की गुफा थी। उसमें अब तक कोई शव नहीं रखा गया था। इसलिए उन्होंने मसी येशु के शव को उसी कबर की गुफा में रख दिया। क्योंकि वो पास थी। और वो यहुदियों के शबात की तैयारी का दिन भी था। सप्ताक के पहले दिन सूर्य उद्य के पूर्व जब अंधिरा ही था। मगदालावासी मर्यम कंद्रा कबर पर आएं। और उन्होंने देखा कि कबर के प्रवेश द्वार से पथर पहले ही हटा उगा है। सो वो दोड़ती हुई शिमान पत्रस और उस शिष्षे के पास गई जो मसी येशु का प्रिय जन था और उनसे कहा वे प्रभु को कबर में से उठा ले गए हैं और हम नहीं जानते कि उन्होंने उन्हें कहां रखा है। तब पत्रस और वो अन्य शिष्षे कबर की ओर चल पड़े, वे दोनों साख साथ दोड़ रहे थे, किन्तु वो अन्य शिष्षे दोड़ते हुए पत्रस से आगे निकल गया और कबर पर पहले पहुँच गया। उसने जुक कर अंदर जाका और देखा कि वहां कपड़े की पट्टियों का धेर लगा है, किन्तु वो भीतर न पर अलग स्थान पर रखा हुआ पाया। तब वो अन्य शिष्षे भी जो कबर पर पहले पहुचा था भीतर गया। उसने देखा और विश्वास किया। वे अब तक पवित्र शास्त्र की ये बात समझ नहीं पाए थे, कि मसी येशु का मरे हुओं में से जी उठना जरूर होगा। सो शिष्य दोबारा अपने अपने घर चले गए। परंतु मर्यम कब्र की गुफा के बाहर खड़ी रो रही थी। उन्होंने रोते-रोते जुक कर कब्र की गुफा के अंदर जांका। उन्होंने देखा कि जिस थान पर मसी येशु का शव रखा था, वहां सफेद कपड़ों में दो स्वर्ग दूद बैठे हैं, एक सिर के पास और दूसरा पैर के पास। उन्होंने उनसे पूछा, तुम क्यों रो रही हो। उन्होंने उतर दिया, वे मेरे प्रभु को यहां से ले गए हैं और मैं नहीं जानती कि उन्होंने उन्हें कहां रखा है। ये क उन्होंने उन्हें माली समझ कर कहा, यदि आप उन्हें यहां से उठा ले गए हैं, तो मुझे बता दीजिए कि आपने उन्हें कहां रखा है, कि मैं उन्हें ले जाओं। इस पर मसी येशु बोले, मरियम। अपना नाम सुन वो मुणी। और उन्हें इबरी भाशा में ब मसी येशु ने उन्हें से कहा, मुझे मत चुओ, क्योंकि मैं अब तक पिता के पास उपर नहीं गया हूँ, कि मैं तु मेरे भाईयों को जाकर सूचित कर दो, मैं अपने पिता और तुम्हारे पिता तथा अपने परमेश्वर और तुम्हारे परमेश्वर के पास उपर ज कि मैंने प्रभू को देखा है और उसने शिष्चों को वो सब बताया जो प्रभू ने उससे कहा था उसी दिन जो सब तहका पहला दिन था संध्या समय यहुदियों से बहभीत शिष्च द्वार बंद किये हुए कमरे में इखटा थे मसी येशू उनके बीच आखड़े हुए और बोले तुम में शान्ती बनी रहे ये कहकर उन्होंने अपने हाथ और पाम दिखाए प्रभू को देखकर शिष्च आनंद से भर गए इस पर मसी येशू ने दोबारा उनसे कहा तुम में शान्ती बनी रहे जिस प्रकार पिता ने मुझे भेजा है मैं भी तुमें भेजदा हूँ तब उन्होंने उन पर फूंका और उनसे कहा पवित्रात्मा ग्रहन करो यदि तुम किसी के बाप ख्षमा करोगे, उनके बाप ख्षमा किये गए, और जिनके बाप तुम ख्षमा नहीं करोगे, वे अपने बापों में बंधे रहेंगे जब मसी येशु अपने शिष्चों के पास आये थे उस समय उनके बारां शिष्चों में से एक शिष्चे थोमास जिनका उपनाम दिदुमास था वहाँ नहीं थे अन्य शिष्चे उनसे कहते रहे हमने प्रभू को दिखा है इस पर थोमास उनसे बोले जब तक मैं उनके हाथों में कीलों के विचिन ना देख लूँ और कीलों से छिदे उन हाथों में अपनी उंगली और उनकी पसली में अपना हाथ डाल कर ना देख लूँ तब तक मैं विश्वास कर ही नहीं सकता आठ दिन के बाद मसी येशु के शिश्य दोबारा उस कक्ष में एकटा थे और इस समय थोमास उनके साथ थे सारे द्वार बंध होने पर भी मसी येशु उनके बीच आ खड़े हुए और उनसे कहा तुम में शांती बनी रहे तब हुनोंने थोमास की ओर मुख कर कहा अपनी उंगली से मेरे हाथों को चू कर देखो और अपने हाथ बढ़ा कर मेरी पसली में डालो आ विश्वासी ना रहकर विश्वासी बनो थोमास बोल उठे मेरे प्रभु मेरे परमेश्वर मसी येश्वनों से कहा तुमने तो विश्वास इसलिए किया है कि तुमने मुझे देख लिया धन्ने हैं वे जिनोंने मुझे नहीं देखा फिर भी विश्वास किया मसी येशू ने अपने शिश्यों के सामने अनेक अद्भुद चिन्न दिखाए जिनका वर्णन इस पुस्तक में नहीं है परन्तु ये जो लिखे गए हैं इसलिए कि तुम विश्वास करो कि येशू ही वो मसी है वही परमेश्वर के पुत्र है और इसी विश्वास के थ्वारा तुम उनमें जीवन प्राप्क